Okay, तो very very good evening to all of you. Hope से बहुत बहुत शानदार होंगे और आज के सेशन के लिए बेहद एक्साइटेड होंगे। इस पर्टिकुलर सेशन में हम बात करेंगे न्यू केस स्टडीज की। और देखो दो चीज़ें हैं जो आपके माइंड में ऑब्वियस सी बात है आ सकती हैं। सर पहली बात, सर केस स्टडी में नया क्या होगा, है ना? तो मैं आपको ये बता दूं, न्यू केस स्टडी का मतलब इस पूरे सेशन में दो पॉइंट डिस्कस करने वाला हूँ। फर्स्टली कुछ केस स्टडीज, देन आफ्टर उस केस स्टडी पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन। और क्या ये कंपनी एक्ट 2013 से फर्स्ट एंड लास्ट सेशन होने वाला केस स्टडी का? आंसर इज नो। क्यों? जब तक कंपनी एक्ट खत्म हो रहा होगा तब तक हम दो सेशन और लेंगे। मतलब साफ है, आज जो केस स्टडीज आपसे डिस्कस होने वाली हैं, जितने टॉपिक अभी तक पढ़ा दिए हैं कंप्लीटली उसी पर बेस्ड होंगे। ठीक है जी, ये बड़ी क्लैरिटी वाली बात है, मैंने कहा सेशन की शुरुआत में कर लें जी। ओके चलो, तो जितने बच्चे लाइव आ चुके अपनी अपनी प्रेजेंट फटाफट से मार्क कर दें। केस स्टडी क्या होता है? <laughs> बहुत सही। ओके, मैं लाइव चैट ऑफ है फिलहाल के लिए। टेलीग्राम, हाँ ये बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप टेलीग्राम पे सर्च कर लेंगे CTC Classes और आपका वहाँ होना मतलब बनता है। अब मान लो फिर भी कुछ बच्चों नहीं सर क्या करेंगे सर, तो कोई दिक्कत नहीं है जी, है ना, ऐसा दोनों बता दे रहा हूँ। मान लो तुम्हारे मन में आ जाए कि क्या ही कर लेंगे वहाँ जाके, इसलिए बता रहा हूँ, ठीक है। और कुछ बेसिक बेसिक बातें कर लेते हैं, फिर सेशन को शुरू करते हैं। चलिए, सबसे पहली बात जो ज़रूरी है जानना, मैंने फिलहाल की लाइव चैट ऑफ कर दिया है, इन बिटवीन में लाइव चैट ज़रूर से ऑन करूंगा। अभी आपका प्राइमरी फोकस यहाँ होना चाहिए, जितने बच्चे लाइव आ रहे हैं वो लाइक के थ्रू अपनी अपनी प्रेजेंट मार्क कर देंगे। और एक बड़ी ज़रूरी बात, सेशन के स्टार्टिंग में प्रेजेंट मार्क कर दिएगा बिफोर लाइव, ठीक है जी। आइए, सो हम लोग बात कर रहे हैं CA Foundation दिसंबर 2022 बैच के लिए। CA Foundation दिसंबर 2022 बैच, और यहाँ पर कुछ बहुत ज़रूरी बातें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। सबसे पहली बात, जो टॉपिक हमने आज लिया है बिजनेस लॉ में केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन, ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि स्टार्टिंग फेज में लगेगा इससे सच में लिखने का आएगा क्या, क्या पेपर में सच में इस पे क्वेश्चन बेस्ड होते हैं? आंसर है हाँ, है ना। तो आइए लिखिए आगे जरा मेरे साथ में। टॉपिक हम लोग का है बिजनेस लॉ का, और बिजनेस लॉ में भी हम डिस्कस करने चल रहे हैं केस स्टडी, ठीक है। अब ये केस स्टडी बहुत ही नए तरीके से होगी, मतलब साफ है, अगर मैंने लिखा है न्यू तो इसका मतलब है न्यू। ये जो केस स्टडी है, टॉपिक कौन सा है सर? टॉपिक भी तो देख लें। टॉपिक हम लोग का द कंपनीज एक्ट 2013। तो इस पूरे सेशन में बेसिकली दो पॉइंट पर डिस्कशन होने वाला है, ठीक है। Point number one and point number two, बहुत ध्यान समझिएगा। पॉइंट नंबर वन किस बारे में है सर? पॉइंट नंबर वन है आपका, डायरेक्टली मैं आपसे बात करूंगा केस स्टडी पर।
Case STDY का मतलब वो कौन सा ऐसा एलिमेंट था, किन लोगों के बीच आपस में केस हो रखे थे और केस का रीजन क्या था, कंक्लूजन क्या था। दो पॉइंट मैंने क्या क्या बोला आपसे, केस में रीजन क्या था, किस वजह से आपस में केस हुआ और केस का कंक्लूजन क्या था। अगर बच्चा इतना समझ जाओ ना तो आपके जो मार्क्स हैं वो कोई कट नहीं कर सकता। रीजन पता है बिकॉज बेस पता है, कंक्लूजन पता है मतलब डिसीजन पता है, कोर्ट का वर्डिक्ट क्या था। देन आफ्टर जब ये इतनी बातें हो जाएंगी फिर हम बात करेंगे क्वेश्चन एंड आंसर की, you can say practical problem and answer की। But before starting anything let me know in the live chat, are you really excited? शुरुआत करी जाए, कॉपी पेन लेके बैठना और हाँ Telegram पर रहना। Telegram पे जो बच्चे नए मुझे पहली बार सुन रहे होंगे, सर्च कर लेंगे CTC Classes, चैनल आपको डेफिनेटली मिल जाएगा, वहीं पर बात करेंगे जनाब, ठीक है। और रही बात ये कंपनी एक्ट तेरह नंबर का बहुत ही शानदार चैप्टर है और आपको मज़ा आएगा, मतलब मुझे ऐसा लगता है, ठीक है। अगर आपके मन में सवाल क्वेश्चन आते हैं क्या, तो मैं बता दूं क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट बी, जिसको आप बोलते हैं ना सर ये कंपलसरी क्वेश्चन है, वहां पे चार नंबर का एक क्वेश्चन Case STDY बेस ही होता है। ऐसा माइंड में क्लियर कर लो इसको, ठीक है जी। लाइव चैट ऑन कर दिया, फटाफट से बताएं, सारे बच्चे एक्साइटेड हैं, शुरुआत करेंगे ताबड़तोड़ तरीके से। ओके सर, बहुत बढ़िया, हाँ जी, क्लियर सभी को, बढ़िया। अच्छा ये क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अगर मैं बता ही रहा हूँ तो मैं पूरा बता दे रहा हूँ आपको। क्वेश्चन नंबर फाइव का भी जो बी पार्ट होता है, बट ये एग्जैक्टली Case STDY बेस नहीं होता, ये आपका होता है direct question. And question number six जो आपका होता है सबसे लास्ट क्वेश्चन, छह ही क्वेश्चन होते हैं आपको पता है। यहाँ पर जो सबसे लास्ट लास्ट वाला क्वेश्चन है, है ना, you can say part C, ये तीन नंबर का क्वेश्चन आता है। और यहाँ से आप ये समझ जाओ ये क्वेश्चन और ये क्वेश्चन Case STDY बेस होते हैं, ठीक है। तो आपको साफ साफ पता चला सात नंबर प्योरली मिल सकते हैं इस पर्टिकुलर सेशन के थ्रू, ठीक है जी। सेशन में आज अभी मात्र आठ सौ बच्चों की प्रश्न लगी है। हम्म आयुष भाई साहब आपको शायद मैसेज गया जहां तक मुझे समझ है, है ना। हाँ, सर ने राधिका की बात सुन ली है। हाँ हाँ, और क्या, और फ्यूचर से स्लॉट के स्टूडेंट ऐसे कैसे नहीं सुनेंगे यार। रुको यार आयुष, ये गलत तरीका है यार, लाइव चैट में आप इस तरीके से लगातार यूज़ करें, गंदी बात है ना। मैं कुछ वक्त के लिए टाइम आउट कर रहा हूँ, आप मुझे मैसेज करिएगा <clears throat> कल सुबह ग्यारह बजे, ठीक है। टीम आपको रिस्पॉन्ड करेगी फॉर श्योर। चलो, बट शायद से जहाँ तक मुझे जानकारी है आपको मैसेज गया है, है ना। ओके, तो बात करेंगे यार इन चीज़ों पर। और ये जो आप देख पा रहे हैं इस वक्त थर्टीन मार्क्स इस तरीके से इस पर्टिकुलर सेशन से आपको मिल सकता है। और अगेन यहाँ पे पूरा डिस्कशन नहीं करने वाला हूँ, कुछ ताबड़तोड़ डिस्कशन होंगे, मेक श्योर करेंगे अपने माइंड में कि हाँ जो चीज़ बता रहा हूँ वो आप सुने, समझें और उसका जो क्रक्स पॉइंट है उसे लिखें भी ज़रूर, बिकॉज लिखा नहीं अगेन सिनेरियो सेम है, पता लगा सब आता है सब आता है, लिख नहीं रहे, तो जितना भी आता है ना वो बहुत लंबे वक्त तक सस्टेन नहीं हो पाएगा। एंड आई बिलीव आप ये बातें समझ रहे हो। शुरुआत करेंगे, चलिए कॉपी पेन लेके बैठेंगे, पहले केस स्टडीज पर बात करेंगे, फिर क्वेश्चन आंसर पर बात करेंगे, ठीक है। आ जाओ जी, आ जाओ। चलिए, तो CA Foundation बिजनेस लॉ की हम लोग कर रहे हैं बात। सेशन होने वाला है दिसंबर 2022 के लिए और यहाँ पर हम बात कर रहे हैं, आपके पास ये दो चैनल अवेलेबल हैं, ये आप चाहें सब्सक्राइब कर सकते हैं, कोई वो नहीं है, ठीक है, क्योंकि अगर कुछ ऐसे इस पर अपडेट हुआ तो आपको शायद से मिल जाए पब्लिकली। और ये रहा टेलीग्राम चैनल, आप सर्च कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं आगे। हाँ जी, तो जो पहली केस स्टडी आपके सामने इस वक्त है, मैं एक बात ये फिर से क्लियर कर दूं, यहाँ पर मैं सिर्फ उन्हीं टॉपिक की केस स्टडीज ले रहा हूँ जो मैं ऑलरेडी आपको पढ़ा चुका हूँ, ठीक है। उन्हीं टॉपिक पर ही क्वेश्चन लूंगा जो मैं ऑलरेडी आपको पढ़ा चुका हूँ, चाहे सेक्शन एट कंपनी हो, ओपीसी हो, है ना, होल्डिंग सब्सिडी एसोसिएटेड कंपनी हो, वन पर्सन कंपनी की बात कर लें, या फिर lifting the corporate veil topic की बात कर लें, डेफिनेशन ऑफ कंपनीज की बात कर लें, उनके फीचर्स की बात कर लें, फिलहाल तुमको यही सारी बातें करेंगे। सबसे पहला टॉपिक हमारे पास अवेलेबल है Solomon versus Solomon company limited. अब इस टॉपिक को समझने के लिए हमें समझना बहुत जरूरी है टॉपिक एसोसिएटेड या रिलेटेड किससे है। कॉपी में हेडिंग लिखिए lifting the corporate veil, because वो नहीं है तो फिर आधी बातें होंगी, समझ पा रहे हो। आहा, अपनी प्रेजेंट जरूर से लगा दे, बिकॉज उसके कंपैरिजन में कमेंट सेक्शन में फीडबैक भी चाहिए होगा। क्यों बोल रहा हूँ, बिकॉज इससे पहला सेशन, इससे पीछे वाला सेशन था, वहां पे तकरीबन नौ हजार बच्चों ने सेशन देखा है, फीडबैक हद लेवल पे कमजोर है। आ जाओ सर, यहाँ पे हुआ क्या वो चेक कर लेते हैं। Solomon carried on business as a leather merchant, इससे फर्क बहुत नहीं पड़ेगा कि बिजनेस किस चीज का है, बिकॉज आपके यहाँ जो केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन बनेंगे उसमें बिजनेस किसी भी चीज का कर सकते हैं। आगे, ही सोल्ड हिज बिजनेस, यहाँ पर ध्यान दे सकते हैं आप, ये अमाउंट भी मुद्दा नहीं है। To a company found by him, ये क्या कर रहा है, एक ऐसी कंपनी को अपना बिजनेस सोल्ड कर रहा है जो कंपनी को खुद फॉर्म कर रहा है, किसके साथ, बीवी बच्चों के साथ, है ना। समझ आ रहा है क्या बात? कॉपी में इसको मेंशन कर सकते हैं, है ना। एक पर्सन ये हो गया, साथ में इसकी वाइफ हो गई, एक डॉटर हो गई और चार लड़के हो गए। पढ़ के देखो, to a company found by him one person along with his wife one person, a daughter one and four son. तो अगर आप काउंटिंग में डालें इसको तो ये हो रहे हैं इनके पास कितने, सात मेंबर। इतनी बात ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। तो ये अपना बिजनेस किसी दूसरी कंपनी को बेचते हैं जो कंपनी भी ये खुद ही फॉर्म कर रखे हैं। Next, the purchase consideration was satisfied by, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, the purchase consideration was satisfied by allotment of twenty thousand share of rupees one each and issue of debentures worth rupees ten thousand secured by floating charge. Floating charge का मतलब होता है जो आपका फ्लक्चुएट करेगा, फिक्स नहीं होगा। On the company assets, company के एसेट्स पर ये सारी लाइबिलिटी होगी। In favour of Mister Solomon. समझना, हम अपनी कंपनी बेच रहे हैं और खुद ही को बेच ले रहे हैं। कैसे? हम अपनी कंपनी सेल आउट कर रहे हैं और उसको कर रहे हैं जो कंपनी हम ही ने फॉर्म कर रखी है। कैसे वो कंपनी कैसे फॉर्म हुई? हम, हमारी वाइफ, हमारी वाइफ, डॉटर और चार बच्चे, ऐसा करके। आगे बढ़ जाओ। All the other, all the other shareholders subscribed for one share of one each. Mister Solomon was also the managing director of the company. समझ पा रहे हो, ये मैनेजिंग डायरेक्टर भी है, सबसे ज्यादा शेयर बीस हजार शेयर भी होल्ड कर रखा है। आगे बढ़ो। The company almost immediately ran into difficulties and eventually became insolvent and winding up commenced. Eventually situation ऐसी हुई, कंपनी इंसॉल्वेंट होने की सिचुएशन में आगे, कंपनी वाइंड अप समाप्त होने की कंडीशन में है। आगे बढ़ जाओ। At the time of winding up, जब ये सिचुएशन थी आपको याद होगा, वाइंडिंग अप वो सिचुएशन जहां पर कंपनी बंद हो सकती है, इंसॉल्वेंट वो सिचुएशन जहां पर कंपनी अपनी लाइबिलिटीज को अपनी एसेट से पे ऑफ नहीं कर सकती है। आगे बढ़ जाओ जरा। Winding up the total assets of the company amount rupees six zero five zero. एक बात मैं क्लियर कर दूं, अमाउंट मुद्दा नहीं है, बस दिमाग में इतना रखना है कि जो एसेट्स होगी कंपनी की, आप एक क्वेश्चन की बात कर रहा हूं, उसमें यहां पर जो भी अमाउंट देगा एसेट्स के फॉर्म में वो लाइबिलिटी से कम होगा। इसको आप इस तरीके से लिख सकते हो, ठीक है, ऐसे कॉपी में लिख लो कि जो भी एसेट्स का अमाउंट या एक्स वाई जेड बताए, फर्क नहीं पड़ता, मैं यहां समझाता हूँ। Six zero five zero its liability were ten thousand secured by the debentures, दिख रहा है उससे ज्यादा है, है ना, issue to Mister Solomon and eight thousand owing to unsecured trade creditors. दस हजार अपने पास, आठ हजार अनसिक्योर्ड क्रेडिटर, ये सिनेरियो हो रखा है। आइए जरा आगे बढ़ते हैं, एक पूरी Case STUDY आप समझने वाले हैं, इसलिए फोकस बहुत ज्यादा रखिएगा। आ जाओ जी, ओके, ये बात हो गई। Next, the unsecured sundry creditors claimed the whole of the company assets was six zero five zero on the ground that the company was a mere alias or agent for Solomon. जो अनसिक्योर्ड क्रेडिटर ने बोला, दादा ये जो कंपनी की आप बात कर रहे हो, जो इंस्टॉलमेंट है, वाइंड अप होने वाली, ये कंपनी भी तो नहीं भाई साहब की है, क्योंकि सब कुछ तो ये कर रहे हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर ये, मैक्सिमम शेयर होल्ड ये कर रहे हैं। आ जाओ आगे। It was held that the contention of the trade creditor could not be maintain. याद करो, हम बात करते हैं कि जो कंपनी फॉर्म्ड हुई है, कंपनी की फीचर्स निकल के आता है। क्या कंपनी के फीचर्स में से टॉपिक एसोसिएट हो सकता है? फीचर्स में बुलाता है company is separate legal entity, मतलब कंपनी का ओनर, मैनेजर, डायरेक्टर अलग है, कंपनी अलग है। यही तो बात हो रखी है। पढ़ो जरा आगे। Because the company being in law a person quite distinct from its members could not be regarded as an agent और ट्रस्टी फॉर सोलोमन। साफ साफ शब्दों में लिख रखा है। आते हैं मेन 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 कंटेंट पर क्या बात हो रखी है।
In addition the company assets must be applied in payment of the debentures as a secured creditor is entitled to payment out of the assets on which his debt is secured in priority to unsecured creditor. साफ शब्द में बोला भाई साहब पेमेंट करनी पड़ेगी, क्यों? वो दोनों अलग अलग हैं। तो इस पूरे केस को अगर हम समराइज करना चाहें, हमारे पास टॉपिक निकल के आता है सेपरेट लीगल एंटिटी। एक पॉइंट ये निकल के आया, दूसरा पॉइंट जो आपको इस पूरे में समझना है, जब ये सिचुएशन वाइंडिंग अप की निकल के आएगी तो वाइंडिंग अप में सिनेरियो क्या है, जो भी एसेट्स क्वेश्चन में गिवन होगा वो लायबिलिटीज से हंड्रेड परसेंट कम होगा। थर्ड सिनेरियो में क्या है, जो अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स हैं, ठीक है जी, जो अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स हैं और जो सिक्योर्ड क्रेडिटर्स हैं, जो सिक्योर्ड क्रेडिटर्स निकल के आएंगे इनका पेमेंट करा जाएगा फॉर श्योर। और ये पेमेंट कहां से होगा, कंपनी की एसेट्स से। सर कंपनी की एसेट्स से क्यों होगा? Again because of separate legal entity. Live chat on करा जा रहा है, जरा बता दो ये पहला पॉइंट माइंड में गया क्या कि Solomon versus Solomon case law में क्या कुछ हुआ था, है ना। सोलोमन भाई साहब अपनी कंपनी सेल करते हैं, किसको? एक नई कंपनी को। किसने फॉर्म करी है? सोलोमन ने करी है। किन मेंबर्स के साथ में करी है? सोलोमन एक, वाइफ एक, डॉटर एक, son four, total number of member seven. Private company की बात करें मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर टू और पब्लिक कंपनी में सेवन। दोनों क्राइटेरिया फुलफिल था। माइंड में आ गया कि सोलोमन ने क्या गेम खेल रखा था। और उसके बाद ट्वेंटी थाउजेंड शेयर अपने को दे दिए, टेन थाउजेंड अनसिक्योर्ड क्रेडिटर क्रिएट कर दिए। लाइक कि ओहो ये तो कमाल हो गया जी। समझ गए सभी लोग? तो ये पहला टॉपिक था जो माइंड में आपको समराइज कर देना है। नोटबुक में सब लिखना है क्या? अरे मालिक सब क्यों लिखेंगे, ये मैंने आपको बोला Telegram पर रहो बस, फीडबैक लाइव एंड कमेंट में प्रॉपर आना चाहिए, जो पढ़ने को बोलो पढ़ के आना, ये सब आपको Telegram पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा, आप ही के लिए तो है। क्लियर यहाँ तक सभी को? लिफ्टिंग द कॉर्पोरेट वेल कर सकते हैं बिल्कुल, अगर ये कंडीशन आए तो। क्लियर ना सभी को? ओके सर आ जाओ नेक्स्ट पे चलते हैं। देखो अगर मान लो किसी एक बच्चे को ऐसा लगा कि अरे ये क्या हो गया, <laughs> इसका मतलब साफ है जब टॉपिक पढ़ाया गया और जब आपसे बोला गया कि मॉड्यूल पढ़ लेना, उस वक्त तुम किसी नेक्स्ट मोड में थे, ये टॉपिक हो चुका है। समझ पा रहे हो? इसलिए बोलते हैं ऐसे एक मॉड्यूल पढ़ो, उसके बाद कमेंट में आके बताओ सर टास्क में तुमने बताना ही ना है, है ना। और जब आओ नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं, नेक्स्ट केस लॉ पकड़ते हैं और नेक्स्ट केस लॉ किसके बारे में ये चेक करते हैं। तो नेक्स्ट केस लॉ दिनसा मैकेंजी। अब ये क्या है? मैकेंजी, ओके। तो अगर इस केस लॉ को हम देखेंगे तो हमें एक बात समझ आ जाएगी, और वो ये कि ये जो पूरा का पूरा केस लॉ है ये कहीं ना कहीं लोन को प्रिटेंड करने की बात करेगा। ठीक है, मैंने क्या बोला, शब्दों पर रखना, मैं समझाऊंगा, आ जाओ। सबसे पहला, an assessee was earning huge income by way of dividend and interest. एक एसएससी है जो डिविडेंड इंटरेस्ट से भरपूर पैसे बना रहा है। अब हमें देखना पड़ेगा कि डिविडेंड इंटरेस्ट आ कहां से रहा है। आगे बढ़ो। He formed four private companies. Like बस मिल गया पॉइंट, बंदे ने चार अलग कंपनी फॉर्म कर रखी है। ठीक है, नेक्स्ट पे चलो। And transfer his investment to each of these companies in exchange of their share. खुद ही फॉर्म कर रखी है, खुद ही इन्वेस्टमेंट घुमाया जा रहा है। नेक्स्ट पे चलो। The dividend and interest income received by the company was given back to the Dinshaw Mackenzie sir has a pretended loan. ये बहुत ही तगड़ी लाइन है, इस बात को समझना। हुआ क्या इसमें पूरा सीन समझो। मतलब ये कैसा हुआ, हमने चार कंपनी बनाई, ठीक है, हम उस कंपनी में इन्वेस्टर हैं, ठीक है, ध्यान समझना। हमने क्या करा, सबसे पहले कॉपी में मेंशन करो, हमने फोर कंपनीज ड्राफ्ट कर दी, हम इस फोर कंपनी में क्या है, इन्वेस्टर्स हैं, ठीक है जी। ऑब्वियस सी बात है, यहां से हमें क्या रिसीव हो रहा है, डिविडेंड एंड इंटरेस्ट रिसीव हो रहा है। हम फिर क्या कर रहे हैं, इसी डिविडेंड इंटरेस्ट को उसी कंपनी में, है ना, हम एज अ लोन वापस से पैसा लगा दे रहे हैं, और हम ये कैसा, इसको हम प्रिटेंड कर रहे हैं कि हम इसमें लोन लगा रहे हैं, मतलब लोन लगा के उस पर भी इंटरेस्ट लेंगे। अच्छा आगे बढ़ जाओ, है ना, यहाँ देखो, the dividend interest income received by the company was given back to sir Dinshaw has a pretended loan. और क्या हो रहा है कि जो कुछ आया है वो हम ऐसा दिखा रहे हैं कि हम लोन ले रहे हैं। लोन लेने के बेनिफिट क्या है, टैक्सेशन में बेनिफिट मिल जाएगा। अच्छा आगे बढ़ो। It was held that the company was formed by the assessee purely and simply as a legal entity to ostensibly receive the dividend and interest and to hand them over the assessee as pretended loan. तो यहां इसको समराइज करता हूं, फिर मैं लाइव चैट आऊंगा, आपको समझ आई नहीं बताना। ये पॉइंटर है सर कि एक पर्सन, हम प्रैक्टिकल प्रॉब्लम को ध्यान से पढ़ेंगे, वहां समझ आ गया कि एक पर्सन जिसने दो तीन चार पांच कंपनी फॉर्म करी है, उसी कंपनी में वो इन्वेस्टर है, उससे जो भी डिविडेंड इंटरेस्ट उसको इनकम मिल रही है, वो उसको ये ना शो करके वो क्या कर रहा है, वो उसको ये ना शो करके वो सेम अमाउंट को एज अ लोन प्रिटेंड कर दे रहा है कि हम वहां से लोन ले रहे हैं साहब, कहाँ पैसा है, लोन प्रिटेंड कर रहा है। तो ये जो केस है, अगेन सिनेरियो सेम है कि इस केस में वो प्रिटेंड कर रहे हैं कि वो लोन ले रहे हैं, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मतलब साफ जो एक कंपनी फॉर्म करी गई है, जो भी फॉर्म करी गई है, it was held that the company was formed by the assessee purely and simply as a legal entity. ये बस लीगल एंटिटी मतलब कंपनी एक है, चार लेवल पे लेके गए हैं और प्रोसेस सारा सेम रखा है। लाइव चैट ऑन कर दिया गया है, जल्दी से बता दें सर, दिनशा मगन जी केस लॉ मामले में क्लियर है, दिमाग में ढक्कन में आ गया कि भाई इसमें क्या हुआ हुआ एक पर्सन दो तीन चार पांच कंपनी फॉर्म कर सकता है, जो कि किया इन्होंने, उससे जो भी डिविडेंड इंटरेस्ट आ रहा है, ये बस यहाँ फ्रॉड कहाँ कर रहे हैं, वो सारा पैसा उठा रहे हैं। फ्रॉड क्या है, ये माइंड गेम है, वो सारा पैसा उठा रहे हैं और वो एज अ लोन प्रिटेंड कर दे रहे हैं, हमको लोन मिल रहा है दादा, पैसे का है हमारे पास, ये कंपनी है, हम इसमें पैसे इन्वेस्टर हैं, हम इसमें पैसे इन्वेस्ट कर रहे हैं, उससे हमें इंटरेस्ट डिविडेंड आ रहा है, फिर हमें शो करें हम तो लोन ले रहे हैं। समझ में आ रहा है? अपना ही पैसा इधर से उधर से घुमा के हर तरफ से आ रहा है, चंगा जी काम, ठीक है। तो एक एक टॉपिक आता है जहां पर बोलते हैं lifting the corporate veil theory में टू इवेट टैक्स लायबिलिटी। अगर हमको बचना है कि हम टैक्स ना पे करें तो सीन ऐसा है जी, हमने लोन ले रखा है जी, कहाँ सर कहाँ इतना पैसा हो पाता है, समझ रहे हो? लाइन क्लियर सभी को क्या? जल्दी बोलो, माइंड गेम, हाँ जी क्लियर हो गया क्या टॉपिक? जल्दी बताइए, फिर मैं नेक्स्ट केस लॉ पे पहुंच जाऊंगा। हम्म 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 अभी मैं आपको केस लॉ दिखा रहा हूँ, देन आफ्टर मैं भी आपको प्रैक्टिकल प्रॉब्लम आंसर के साथ भी दिखाऊंगा, है ना? क्लियर? हाँ जी, लिफ्टिंग द कॉर्पोरेट वेल में कंडीशन थी ना कि टैक्स लाइबिलिटी से बचना चाहते हैं तो कुछ ऐसा करेंगे फ्रॉड का केस, तो ये केस उसी से रिलेटेड है। क्लियर यहाँ तक? ओके सर, एक बच्चा फ्यूचर से स्लॉट टू को लेकर एकदम लगा पड़ा है लाइव सेशन में। सर फ्यूचर से स्लॉट टू कब ओपन होगा? सर बच्चे होगा ज़रूर, उससे पहले फ्यूचर से स्लॉट वन आएगा उन सभी बच्चों के लिए जिनको रिक्वायरमेंट सच में है, है ना। फिर स्लॉट टू की बात कर लेंगे, चिंता मुक्त बैठे हैं आप, अभी मौका दिया जाएगा, है ना। और ये सब कुछ अक्टूबर पाँच के पहले पहले हो जाना, एक दिन अचानक से लाइव आएंगे, पचास मिनट की अनाउंसमेंट होगी, स्लॉट वन में जो बच्चे रह गए उनको एंट्री दी जाएगी, फॉर श्योर दी जाएगी, बिकॉज इस बार ना स्लॉट बहुत ही नेक्स्ट लेवल चल रहा है। और ये आप जब समझेंगे, जब या तो आपको कोई स्लॉट वाला बच्चा समझाने भी लग जाए, नहीं यार इस बार तो बहुत ही तगड़ी चीज़ है, इधर वो आपके माइंड में आना चाहिए कुछ ना कुछ, वो आप अपने लिए सीरियस रहोगे चीज़ें हो जाएंगी। आ जाओ नेक्स्ट केस लॉ को पकड़ते हैं भाई। So Delmar company limited versus Continental Tyre and Rubber company limited. Okay, अब इस क्वेश्चन को देखें तो हमें कुछ बात समझनी। इस क्वेश्चन में एक लाइन पहले लिख लीजिए, लोन कैन नॉट रिकवर, बस इतना लिख लो और फिर मैं आपको इस पूरे केस लॉ को समझाऊंगा कि इस केस लॉ में हुआ क्या है। ये दिमाग में रहना चाहिए, है ना। कंक्लूजन का पार्ट है ये कि लोन तो भाई साहब रिकवर नहीं होगा। अब समझते हुआ क्या है, आ जाओ। अच्छा ये क्यों हुआ है? बिकॉज यहाँ पे एलियन एनिमी की बात करी जाएगी, यहाँ पर कुछ वार जैसी कंडीशन रहेगी, ठीक है। ये दो तीन पॉइंट है जो दिमाग में आपको रखना है। सर इससे बेनिफिट क्या है? जब इस CASE STUDY पर बेस कोई प्रैक्टिकल प्रॉब्लम बनेगी, उस पूरे क्वेश्चन में दो तीन पॉइंटर ढूंढ लेने हैं।
क्या यहाँ पर कुछ ऐसा है कि किसी एक अलग देश का किसी एक अलग देश से कोई बिजनेस ट्रांजेक्शन चल रहे थे? अगर हाँ तो पहला पॉइंट सेटिस्फाई कर गया। तो वो जो दो अलग देश हैं वो एक दूसरे के लिए एलियन एनिमी बन गए, दो पॉइंट सेटिस्फाई कर गया, है ना, एलियन एनिमी बन गए, दो पॉइंट सेटिस्फाई कर गया। फिर तीसरा देखना है, क्या वहां पर वो जो बिजनेस रुका था क्या कोई वॉर की कंडीशन थी क्या? अरे तीनों पॉइंट सेटिस्फाई कर गया, तो बस कंक्लूजन आपको ऊपर पता है, लोन कैन नॉट रिकवर। आ जाओ पढ़ के चेक करते हैं। A company was incorporated in in England, England में कंपनी स्टैब्लिश है, इनकॉर्पोरेटेड रजिस्टर्ड है for the purpose of selling tyres made in Germany. तो हमारी पहली कंडीशन क्या ये आई, ध्यान समझना, क्या यहाँ पर मिनिमम दो कंट्री है? आंसर है हाँ। आगे बढ़ते हैं। All directors of a company were German, ठीक बात है, जर्मन रेसिडेंट है, सारे सारे डायरेक्टर क्या है सर? जर्मन रेसिडेंट है, except one share holders, all share holder of company were German. एक शेयर होल्डर छोड़ दे बाकी सारे शेयर होल्डर भी जर्मन है, ठीक बात है, कोई दिक्कत नहीं। क्यों सर? ये जो कंपनी है ये इनकॉर्पोरेट इंग्लैंड में है, समझना, कंपनी स्टैब्लिशमेंट इनकॉर्पोरेशन इंग्लैंड में है, बट सारे शेयर होल्डर, डिबेंचर होल्डर जो भी है, ओनर वगैरह, वो सब कहाँ के? जर्मन की। कंपनी कहाँ की? जर्मन की। आगे बढ़ जाओ। During the first world war the English company या इंग्लैंड कंपनी कह सकते हैं, filed suit to recover trade डेप्ट। समझ में आ रही बात क्या? इन्होंने केस फाइल, सूट बोले तो केस फाइल किया, ट्रेड डेप्ट बोले तो लोन के लिए किया। At the time war was going on between Germany and England. अभी कैसा हो गया, जिन दो देशों के लोगों के बीच बात हो रही थी, कंपनी इंग्लैंड में स्टैब्लिश थी, समझना, company was incorporated England for the purpose of selling tyre made in Germany. Tyre कहाँ का? जर्मनी का। कंपनी कहाँ इनकॉर्पोरेट हुई? इंग्लैंड में हुई। वॉर किन के बीच में? इंग्लैंड और जर्मन के बीच में। आ जाओ आगे बढ़ जाओ। It was held that company was an alien enemy. क्या ये पॉइंट सेटिस्फाई हो गया? हाँ जी हो गया, क्योंकि दो अलग अलग देश हैं। आगे बढ़ते हैं। And therefore contract of selling tyre made in Germany would be void. क्या आपको ये बात समझ आई? जो ये कॉन्ट्रैक्ट है ड्यूरिंग वॉर कंडीशन, भाई साहब वॉर की कंडीशन आप कहां से सेटिस्फाई कर दोगे? तो कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो गया। क्यों वॉइड हो गया? बिकॉज ये अनअवॉइडेबल सर्कमस्टांसेस है। क्या है सर ये? यहां लिखो जरा, अनअवॉइडेबल सर्कमस्टांसेस लिख लें कॉपी में कृपया करके। जरूरी नहीं कि आपको वॉर ही दे, हो सकता है ये कोविड वाला सिनेरियो पिक करके दे दे कि जहां पर आपस में ट्रांजेक्शन नहीं पॉसिबल थे, तो ये भी आपको देखना होगा। नहीं तुम ढूंढो सिर्फ वॉर होनी चाहिए, अनअवॉइडेबल सर्कमस्टांसेस है, बिल्कुल पॉसिबल होगा। अब यहाँ पे लास्ट लाइन को टचअप करते हैं, company can not recover trade डेप्ट। तो इस पूरे CASE STUDY को हम समराइज करना चाहें तो हमें क्या क्या सीखना है।
दो कंपनियां, दो देश, नॉट कंपनी, दो देश होने चाहिए, एक देश में इनकॉर्पोरेशन होना चाहिए और जो बिजनेस होना चाहिए वो दूसरे देश का होना चाहिए। इतनी बात समझ आ गई। जो डायरेक्टर हैं, जो शेयर होल्डर हैं, वो उसी दूसरे देश वाले होने चाहिए। फिर उन दो देशों में वॉर जैसी कंडीशन या you can say unavoidable circumstances create होने चाहिए। देन आफ्टर जो फर्स्ट कंट्री है वो सेकंड कंट्री पे सूट फाइल करेगी, केस फाइल करेगी फॉर ट्रेड डेप्ट रिकवरी। कॉपी में ये भी लिख लो, किस लिए केस करेगी सर? ट्रेड डेप्ट रिकवरी। और यहां पे हमें कंक्लूजन क्या देना है sir? Loan can not recover. क्यों? क्योंकि जो कॉन्ट्रैक्ट है, ये भी लिखो, क्योंकि जो कॉन्ट्रैक्ट है इट बिकम वॉइड। हो गया जी, समझ गए क्या? लाइव चैट ऑन कर दें, बताओ जरा फटाफट सब लोग, क्या सबको ये CASE STUDY समझ आ गई? इस पूरे CASE STUDY में आप क्वेश्चन में कैसे ढूंढेंगे? क्वेश्चन में CASE STUDY का रेफरेंस दिया जाता है। अब तुम्हें CASE STUDY ही पता है कि भाई अगर कोई ऐसी CASE STUDY है जहां पर वॉर की कंडीशन है, दो अलग कंट्री वाला है कि आता है वे, कुछ है ही नहीं इसमें, ये तो हो जाएगा, है ना। हम्म, क्लियर सभी को? गजब, अरे वाह, हम्म, ताबड़तोड़ क्लियर है, बहुत बढ़िया। याद रखें 5 अक्टूबर से पहले पहले दोनों ही स्लॉट अनाउंस हो जाएंगे प्रॉपरली, है ना। और आप कितने डेडिकेटेड हैं in all the live session, in all the comment section, वो आप पर बहुत मायने रखेगा। और ये मैं बोल सकता हूँ, इन्हें मैं चाहूँगा अगर कोई फ्यूचर से स्लॉट का बच्चा इस वक्त मुझे सुन रहा है, जो कि होंगे इसमें बहुत सारे होंगे, बहुत ही पैशनेट हैं इस बार की काम करेंगे जी, और हर हाल में करेंगे। वो जो कोट हमने शुरू में लिया ना कि रिजल्ट बदलेगा और हम और आप मिलके बदलेंगे, तो फैक्ट है कि आपकी रिक्वायरमेंट होगी, आपके एफर्ट्स की रिक्वायरमेंट होगी कि आप सच में वो एफर्ट मारें, रिजल्ट की बैंड बजा देंगे मिलके, है ना। आ जाओ। Okay sir, live chat off करने दीजिए, आगे बढ़ते हैं। देखिए आप कॉपी पेस्ट का गेम ना खेलें प्लीज़, कोई भी अगर बच्चा ऐसा है कॉपी पेस्ट कॉपी में नहीं मजा आएगा, है ना। राधिका जी की जय। अरे यार, ओके चलो, राधिका ने मेरे से बाद में बताया कि हाँ वो अटेम्प्ट नहीं हो पाया था पेपर, बट कोई दिक्कत नहीं। देखो कैसा है कि आप अगर उस चीज़ का एक्सेप्टेंस भी देते हैं ना, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है, है ना, कि आप ये एक्सेप्ट करते हो, बिकॉज एक्सेप्टेंस में ना आपकी वो हिडन वर्क एथिक छुपी हुई है कि हाँ मैंने एक्सेप्ट किया, हाँ सर पेपर नहीं दिया था। मैं, मैं जो बच्चे नहीं समझ पा रहे उनको कंटेक्स्ट देता हूँ पहले का। आ, कल फ्यूचर से स्लॉट वालों का लॉ का पेपर था, उनमें से कुछ बच्चों ने पेपर नहीं दिया था, तो उसमें से आज की सेशन, जब आज सुबह, सुबह का सेशन हो रहा था फ्यूचर से स्लॉट वालों का, तो वहाँ बच्चों ने रेफरेंस दिया था, तो एक छोटा सा डिस्कशन पॉइंट था, है ना। मैं आपको बताऊँ नहीं, आप बोलो कि ये कहाँ बात कर रहे हैं, कहीं अपनी ऑफलाइन वाली क्लास की बात तो नहीं है, घुसा दी। नहीं सर, ये सारी बातें आप लोग की है, बस कुछ कुछ बच्चों को पता है, कुछ को नहीं, तो इसलिए रेफरेंस देना पड़ता है। आइए नेक्स्ट CASE STUDY पर चलते हैं।
समझते चलें, मजा लेते चलें, क्योंकि जब क्वेश्चन आंसर सीरीज पर आएंगे तो उसको हम उड़ा रहे होंगे, ठीक है। और हाँ, Telegram पर ये सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड कर दी जाएंगी, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपको मैं कुछ पढ़ने को बोलूँगा, वो आपको पहले पढ़ना होगा और आके मुझे बताना होगा कि सर काम हो गया है, टास्क कंप्लीट हो गया, देन आफ्टर ऐसा आ जाओ। Next, Merchandise Transport Limited versus British Transport Commission, कोई दिक्कत नहीं है जी, बस कुछ बातों को समझिएगा। ये जो सारी बातें हो रही हैं ये आपको दिमाग में जानी चाहिए, है ना, कि जो कंपनी है ये कंपनी क्रिएट कैसे करी गई है, होल्डिंग के लेवल पे, सब्सिडियरी के लेवल पे, ये दिमाग में रहना। ठहरो जो लाइव चैट मैंने ऑफ किया है, मैं देख पा रहा हूँ अभी तक एक हज़ार बच्चों की प्रेजेंट भी नहीं लगी, जो अपने आप में बहुत ही कमाल की बात है, है ना, समझ पा रहे हो। ये टॉपिक किससे रिलेटेड है सर? ये टॉपिक है होल्डिंग एंड सब्सिडियरी से, और ये बहुत आसान है। होल्डिंग में मैंने क्या बोला आपसे, एक कंपनी जो किसी दूसरी कंपनी के 50% से ज्यादा मैनेजमेंट पर, 50% से ज्यादा डायरेक्टर्स पर, वोटिंग पावर्स पर कंट्रोल रखती है, जो कंट्रोल करने वाली कंपनी है वो होल्डिंग, जिस पर कंट्रोल हो रहा है वो सब्सिडियरी। क्लियर है? आ जाओ समझते हैं। In Merchandise Transport Limited versus British Transport, ठीक है, a transport company wanted to obtain license for its vehicle but it could not do so if it made the application in its own name. अगर वो खुद के नाम से एप्लीकेशन बनाती है उसको नहीं मिल रहा, क्यों? आगे पढ़ते हैं। If therefore formed a subsidiary company and the application for license was made in the name of the subsidiary, आगे बढ़ जाओ, the vehicle were transferred to the subsidiary, समझ रहे हो? आओ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, तुम नीचे रहो। ये देखिए सर कंक्लूजन का पार्ट, द पेरेंट बोले तो holding and the subsidiary company were one commercial unit, ये दोनों एक ही कॉमर्शियल यूनिट है, and the application for licence was rejected. कुछ बात समझ आई क्या? समझना यहाँ पर डिस्कशन का पार्ट क्या है। हमने आपसे बात करी थी एक कंपनी होती है होल्डिंग, दूसरी कंपनी होती है सब्सिडियरी, बट यहाँ पे बच्चे कुछ कंडीशन है। कंडीशन क्या है सर? जो होल्डिंग कंपनी हो सब्सिडियरी कंपनी के लिए होल्डिंग मानी तब जाती है जब उसके पास फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा क्या डायरेक्टर पर कंट्रोल और वोटिंग पावर पर कंट्रोल होता है। इस पूरे क्वेश्चन में बात कहीं नहीं आ रही है। इससे क्या समझ आया? इससे समझ में ये आता है ये जो होल्डिंग और सब्सिडरी कंपनी है बेसिकली ना ये होल्डिंग है ना सब्सिडरी है, ये एक अकेली कॉमर्शियल यूनिट है। और अगर ये एक ही कॉमर्शियल यूनिट है, बहुत ध्यान समझना, तो अगर कोई लाइसेंस होल्डिंग का रिजेक्ट हो गया है तो अब अगर आप उसको सब्सिडरी के नाम से भी लेना चाहोगे तो भी वो लाइसेंस क्या हो जाएगा, रिजेक्ट हो जाएगा। आपके मन में क्वेश्चन, सर ऐसे कैसे रिजेक्ट हो जाएगा? बिकॉज ये दोनों ही अलग-अलग यूनिट नहीं है, ये सिंगल कॉमर्शियल यूनिट है। अगर ये अलग अलग होते, होल्डिंग अलग है, सब्सिडी अलग, तो ये पॉसिबल हो सकता था। आइए लाइव चैट ऑन करते हैं, जरा बता दो क्या सबको क्लियर हो गया? बिकॉज होल्डिंग सब्सिडी में कंडीशन क्या है कि जो पेरेंट कंपनी, जो होल्डिंग कंपनी, उसके पास सब्सिडरी कंपनी के 50% से ज्यादा डायरेक्टर्स पर कंट्रोल, मैनेजमेंट पे कंट्रोल और वोटिंग पावर्स पे कंट्रोल होना चाहिए, जो कि इसको पढ़ने के बाद नहीं लगा सर। क्यों नहीं लगा सर? आप लाइन देख लीजिए, लिखा कैसा है, want to obtain a licence for its vehicle but it could not do so if so if it made the application in its own name. अगर वो अपने अपने नाम से बनाते हैं तो फिर नेक्स्ट क्या है, if therefore formed subsidiary company and the application for licence was made in the name of the subsidiary, the vehicle were transferred to the subsidiary. ये भी हो गया। और आखिरी में हमें कंक्लूजन क्या दिया गया, द पेरेंट बोल तो holding and the subsidiary company were one commercial unit, दोनों ही एक ही तो कॉमर्शियल यूनिट है, है ना। हम्म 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 हम्म। सर फ्यूचर सी टू में शुरू से पढ़ाएंगे, इतने सवाल काहे करते हो यार, पास करा देंगे इतना पता है हमको, है ना। क्या पढ़ाएंगे क्यों पढ़ाएंगे सब अभी बता दें कैसे हो जाएगा, समझ रहे हो। हाँ जी ओके। हमको एक बच्चा बोला है हमको आप Instagram पे शेयर करिए इसे, बहुत अच्छे कर देंगे, काम ही क्या है हमारे पास, बिल्कुल कर देंगे साहब। आपने कहा हम ना करें, ऐसे कैसे हो सकता है, है ना। सर आप रिप्लाई नहीं कर रहे हैं सर, कहता है हमको ना ये आप Instagram पे शेयर कर दो, ठीक है जनाब, है ना। ओके <laughs> आप ये समझो कि लोगों की डिमांड इस लेवल पर है, उन्हें जैसे वो कहावत नहीं कि कैसे उंगली पकड़ा दो तो ऐसे कंधा भी उखाड़ लेंगे, ये हालात है भाई। मतलब जितना कर दो एफर्ट इनके लिए वो कम है साहब। ये Telegram की एक सिंपल सी ऐप इंस्टॉल करके उस पर नहीं आ सकते सर, कर दें सब, सर पे खालीपन ही इतना है, काम ही धंधा नहीं कोई सर, तो क्या करेंगे, है ना। चलो लाइव चैट ऑफ करने दो, है ना। अगर आपने हमारा जीवन एक हफ्ते के लिए जी लिया ना, जिस एज ग्रुप में आप हैं, हम्म समझ रहे हैं क्यों, कितने दिन के लिए बोल रहा हूँ, एक हफ्ते के लिए अगर आपने हमारी जो लाइफ स्टाइल रह रही है, है ना, क्योंकि आपको जो दिखाते हैं ऑन कैमरा वो तो ओए होए होए क्या मजा आ रही है, but offline to online, offline to online, ओए होए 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 अलग ही फील है। बट क्योंकि मेरे को मजा आ रहा होता है तो मैं जो तो जी रहा हूँ, मैं सच में काट नहीं रहा, जी रहा हूँ। बट अगर आप आए ना भाई साहब, आपको कलेजे में दर्द बढ़ जाएगा, ये क्या चल रहा है जीवन में, है ना, यही बाकी रह गया है क्या। क्योंकि आपको जैसे कोई लेक्चर एक घंटे, जैसे मान लो यही है, आपको एक घंटे का दिखेगा, बट जो बिहाइंड द सीन चीजें प्रिपेयर हो रही होती है ना, Case STUDY को कैसे ड्राफ्ट कर दिया जाए, कौन से क्वेश्चंस प्लग कर दिए जाए, सोचना सबसे तगड़ी चीज होती है जब आप सच में काम कर रहे हैं, क्योंकि पैसे, दिमाग और ये रिजल्ट ना सोच के हैं, उसके बाद काम करने की बात है। आ जाओ, workman of Associated Rubber Industry Limited versus Associated Rubber Industry Limited, यहां पर फोकस यहां आएगा वर्कमैन ऑफ। अब ये कंक्लूजन के पार्ट पे अगर हम जाएं तो अगेन ये टॉपिक कहां से लिया गया है, कॉपी में मेरे साथ लिखिए, ये टॉपिक लिया गया है कॉर्पोरेट वेल थ्योरी से। अब ये आपको समझना होगा, कॉर्पोरेट वेल थ्योरी में दी गई हैं कुछ कंडीशंस। अगर तो आपने जब मैंने पढ़ाया था आपने पढ़ा था और आप उसको ताबड़तोड़ रिवीजन ले रहे हो तो कंडीशन आपको याद होंगी, फिर जैसे पढ़ाऊं बोलोगे यस ये तो हो गया, बट अगर वो नहीं पता तो ये मजाक है। फिर आ जाओ आ जाओ जी आ जाओ, देखते हैं क्या है। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, okay. It was found that the sole purpose for the formation of the new company was to use device to reduce the amount to be paid by way of bonus to workman. समझ आ रहा है क्या? हम एक नई कंपनी फॉर्म कर रहे हैं सिर्फ इस पर्पस से कि जो वर्कर्स को हम बोनस देते हैं हम उसको रिड्यूस कर सकें, ठीक है। The Supreme Court upheld piercing, ये जो वर्ड लिखा हुआ है साहब, piercing of the veil, piercing, O, O highlight नहीं करना था, हाईलाइट नहीं करना था, अंडरलाइन करना था। पियर्सिंग ऑफ द वेल, अब अगर आपको याद हो तो जब मैंने पढ़ाया था मैंने क्लियर किया था, पियर्सिंग ऑफ द वेल का मतलब कॉर्पोरेट वेल, जो वर्ड हम यूज करते हैं ना, लिफ्टिंग द कॉर्पोरेट वेल, ये लिफ्टिंग के लिए यूज होता है, to look at the real transaction. समझ आ गई बात क्या? मतलब अब आपके पास एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम बड़ी तगड़ी सी आई, समझिए प्रैक्टिकल प्रॉब्लम क्वेश्चन नंबर सिक्स का पार्ट सी जो होता है तीन नंबर की आती है, तीन नंबर की आती है। तो तीन नंबर में ऐसा बेस बन सकता है, क्या दिक्कत आ रही है, जहां आपसे बोल दिया जाए कि भाई कंपनी है, दूसरी कंपनी फॉर्म करी जा रही है, सेकंड कंपनी फॉर्म करने के पीछे का सोल पर्पज ये है कि हम जो हमारे वर्कर्स को वर्कमैन कंपनसेशन बोनस वगैरह देते हैं उसके अमाउंट को रिड्यूस करा जा सके। तो ये फ्रॉड का केस चल रहा है कहीं ना कहीं। तो यहाँ पे देखो, workman of Association Rubber Industry Limited versus Associated Rubber Industry, मतलब रबर इंडस्ट्री है, सब कुछ सेम। अगर आप यहाँ पर ध्यान दें इस नाम पर, क्या नाम आपको अलग दिख रहा है? एक ही तो है। प्रॉब्लम यहां आई है, क्यों? वर्कमैन के बोनस को रिड्यूस करने के लिए इस पर्टिकुलर कंपनी को फॉर्म करा गया था। लाइव चैट ऑन कर दिया गया है। क्या आपको lifting the corporate veil theory का ये पार्ट समझ आ गया कि लिफ्ट कॉर्पोरेट वेल थ्योरी कब लिफ्ट करी जाती है? रियल ट्रांजेक्शन जब देखना हो कि पर्दे के पीछे सीन क्या है, चल क्या रहा है, दरवाजा तोड़, है ना, तो ऐसा पर्दा उठा दे भाई, ऐसा करके आएगा। हम्म, क्लियर है क्या? चलो जी, होए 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 <laughs> लगे हाथ एक हजार बच्चों ने अपनी प्रेजेंट भी लगा ही दी। मुबारक हो जी, मुबारक, है ना। ओके, क्लियर है।
अच्छा सुनो, ये मैंने आपको बता रखा है ना, होल्डिंग के लिए 50% शेयर याद है ना, सब्सिडी के लिए कुछ नहीं, वही कंपनी जिसकी 50% शेयर होल्ड रखे हो रखे हैं, एसोसिएटेड के लिए 20% शेयर, गवर्नमेंट कंपनी 51% शेयर, ठीक है, दिमाग में रखना। क्लियर सभी को? वाह जी। हम्म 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 मेरा मैसेज सीन कर लो सर। हम्म, क्या हो गया जी? ये कौन है जिसका दर्द बढ़ा हुआ है? मेरे लिए माफ कर दो सर, इसको बच्चा है। अरे 51% सुनो, 51% शेयर गवर्नमेंट कंपनी में है, ठीक है। आ जाओ, चलो, आपकी नाराजगी सर आंखों पर नहीं होगी। <laughs> इधर आओ, क्वेश्चन रीड करो फटाफट से। क्वेश्चन क्वेश्चन होगा अमित यार, कल सुबह 11 बजे है ना। ये रहा क्वेश्चन, जल्दी से रीड करिए और बात करते हैं। क्वेश्चन जब भी case study बेस्ड क्वेश्चन पढ़ाता है तो लास्ट में लाइव चैट छोड़ो, इधर ध्यान दो। अभी भी बच्चे लगे हैं, आप ना मस्त पढ़ाते हो सर। अच्छा जी, हम्म, आ जाओ, पढ़ो पढ़ो पढ़ो। वेदर, यहाँ से क्वेश्चन चालू हुआ। SK infrastructure limited can be treated as government company, क्या इनको गवर्नमेंट कंपनी का ट्रीटमेंट मिलेगा? सिर्फ इतना ढूंढ लो, क्या इस कंपनी ने 51% या इससे ज्यादा के शेयर होल्ड किए हैं? अगर अंतरात्मा से आ जाए हाँ तो हाँ कंपनी है, नहीं तो नहीं कंपनी नहीं है, इतना है सर। क्लियर? जल्दी बोलो क्या लगता है, पढ़ लो पढ़ लो, कितना बोल रखा है इन्होंने। Paid up share capital divided into 6 lakh equity share of rupees 100 each, 2 lakh equity share of the company are held by central government and 1,20,000 equity share are held by government of Maharashtra. ओहो, बोले तो यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट, भाई साहब जब बोला था गवर्नमेंट कंपनी तो बोथ आर इंक्लूडेड होता है, समझ गए? आगे बढ़ जाओ। Explain the reference to the relevant provision of the Companies Act हो गया। हाँ जी बताएं, क्लियर है क्या सभी को? क्लियर है क्या? हम्म, एक बात और बता दूं, ये सीधे ऐसे yes it's a government company ऐसे नहीं लिखते। पहले हमें इस क्वेश्चन को फ्रेम करने के लिए कृपया ध्यान से सुने, लाइव चैट मुझे ऑफ करने दीजिए, ऑफ क्या करने, ठीक ही है जी, है ना, क्लियर है ना?
लिखने का तरीका देखो, पहले मैं बताना पड़ेगा कि गवर्नमेंट कंपनी है होती कैसे है, पहले ये पूरा फ्रेम करना पड़ेगा, जहां हम बताएंगे सेंट्रल गवर्नमेंट से भी होती, स्टेट गवर्नमेंट से भी होती, या फिर हम लिखेंगे partly central government and state government. पहले इसे ना बढ़िया से ड्राफ्ट करेंगे, देन आफ्टर हम प्रोविजन की बात करेंगे। प्रोविजन में क्या होता है, वही सेंट्रल गवर्नमेंट या गवर्नमेंट या जो पार्शियल पार्ट है प्रोविजन बताएगा। देन आफ्टर एक पार्ट ये रहेगा, फिर सेकंड नंबर पर हम फैक्ट ऑफ द केस पर जाएंगे। फैक्ट ऑफ द केस में क्या रहेगा, यही समराइज फॉर्म में लिख देंगे, और आखिरी में कंक्लूजन पर आएंगे। यकीन मानो तुम्हारे तीन नंबर में ना ऐसे तीन नंबर ऐसे दे के एग्जाम में आगे निकलेगा, बोलेगा ये बच्चा तो पक्का CTC वाला है, समझ रहे हो। अब समझो यहाँ पे छह लाख शेयर हैं, दो लाख और तीन लाख बीस हजार, तो छह लाख का पचास परसेंट कितना होता है बच्चे, छह लाख का इक्यावन परसेंट निकालो पहले, तो फिर बात करी जाएगी, है ना। जीरो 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 एक दो तीन, ओके, तीन लाख छह हजार शेयर हो रहे हैं और यहाँ पर तीन लाख बीस हजार शेयर होल्डर हैं। आओ सोल्यूशन पर चलते हैं, चिंता कम करें चिंतन ज्यादा करें। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, देख लें और जरा बताएं सबको समझ में आ गया है। पहला प्रोसेस मैंने आपसे ऐसा बोला, सेक्शन टू सेक्शन फोर्टी फाइव में बताया गया गवर्नमेंट कंपनी क्या होती है, वहां पे इसको बता दिया और उसके बाद ये तीन कंडीशन डाल दी। देन आफ्टर आपने ये लिखा, फिर आप इस पर आए और आखिरी में आप कंक्लूजन पर आ गए, है ना, कि ये गवर्नमेंट कंपनी है। क्या ये बात सबको समझ में आ गई? छवि गुप्ता जी बहुत बढ़िया सवाल, कहते हैं इकोनॉमिक्स कब से स्टार्ट होगा? होगा होगा होगा, है ना। जल्दी बताएं क्या सबको लिखने का तरीका समझ में आ गया? पहले हम बताएंगे जिस टॉपिक के बारे में पूछा गया उसको एक्सप्लेन करेंगे। हाँ भाई सुनो, गवर्नमेंट कंपनी ये होती है। देन आफ्टर हम आएंगे प्रोविजन पर कि प्रोविजन कहाँ से लिया गया है। Then after fact of the case में अगर आप देखो तो ये फैक्ट लिखा गया है, इसमें इन्होंने कुछ ऐसा नहीं कर दिया जो आपको पता नहीं है। यार ये वही बातें तो लिखी हैं जो आपने क्वेश्चन में देखी, एज इट इज चिपका दी कि छह लाख शेयर थे, फिर दो लाख लिए, फिर एक लाख बीस हजार लिए, टोटल मिला के तीन लाख बीस हजार हो गए, which is more than fifty one percent. अरे ये तो है ना, फिर कंक्लूजन कर देना है। क्लियर सभी को? अरे क्लियर है क्या? क्लियर है? अरे वाह बहुत सही, मस्त तरीके से। हम्म चलिए जी, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और ये क्वेश्चन भी अगेन बहुत ही बेसिक है, आपको पता है, है ना। हम्म ओके सर, नेक्स्ट क्वेश्चन आइए। जैसे मैं बोला यहाँ पे हम लोग टाइम कम इन्वॉल्व करेंगे, ठीक है, बिकॉज टॉपिक है यार। तो जब भी कोई केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन बनता है ये बहुत आसान होता है। इधर देखो, यहाँ लिखा होता है कि पूछ क्या रहा है ना, examine the relevant provision of the Companies Act 2013 and advice the members accordingly, और मेंबर्स को उसी के हिसाब से एडवाइस दे दो। आ जाओ, लिखते हैं सेक्शन 8 कंपनी। दिमाग में आया भाई साहब ये तो चैरिटेबल पर्पस की बात वाली कंपनी की बात कर रहे हैं, जहां पर कंपनी चैरिटेबल पर्पस के लिए काम करती है। आगे बढ़ जाओ, फिर ये बोल रहे हैं हम्म, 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 ओके, और ये गजब, इधर देखो company wanted the company to distribute dividend. अरे बड़ी फर्जी बात है, सेक्शन 8 कंपनी कभी भी डिविडेंड डिक्लेयर नहीं करती, वो अपने रिसीव होने वाले प्रॉफिट को उसी आर्ट, उसी कॉमर्स, उसी साइंस, उसी चैरिटेबल पर्पस के लिए प्रमोट करने के लिए लगाती है। ये फर्जी बात है, कतई नहीं चलेगा। लाइव चैट ऑन है, बताओ जरा सबको समझ में आ रहा है क्या? हम्म, हम्म, हम्म। सर ये इतनी सी बात को बढ़ा चढ़ा के लिखना होता है। अरे मोहित जोशी साहब, ये बढ़ा चढ़ा के नहीं, ये तरीका है। 3 नंबर में क्या लिखोगे? No it's a government company, yes it's a government company. ऐसे कैसा कर रहे हो? कॉपी दिखा दी थी, दो दो कॉपी, उसके बाद भी सवाल है। क्लियर सबको? बट अब इसको लिखने का भी अपना तरीका है, ध्यान से समझना। ये जो आपको मैं क्वेश्चन दिखा रहा हूँ, अब जैसे आपको पता तो है कि हाँ डिविडेंड डिक्लेयर नहीं करेगा, बट ऐसे डायरेक्टली हम बोल नहीं सकते कि अरे सुनो वो डिविडेंड डिक्लेयर नहीं होगा। पहले ना इस पूरे क्वेश्चन में कृपया बहुत ध्यान से सुने। इस पूरे क्वेश्चन में पहले हमें ना एक पॉइंट पर सेक्शन 8 को एक्सप्लेनेशन में डालना पड़ेगा कि सेक्शन 8 कंपनी होती क्या है। एक पॉइंट पर ये, दूसरे पॉइंट पर हमें जाना पड़ेगा, कहाँ गया कहाँ गया, ओके नहीं डिविडेंड नहीं, हाँ डिविडेंड ठीक है। दूसरे पॉइंट पर ठहरो ठहरो ठहरो, दूसरे पॉइंट पर हमें इसको एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि वो जो प्रॉफिट आता है उसका यूज कहाँ होता है, क्योंकि डिविडेंड डिक्लेयर नहीं कर सकते ऐसा लिखेंगे तो, बट प्रॉफिट का यूटिलाइजेशन कहाँ होता है वो तो बताना पड़ेगा ना। तीसरे पॉइंट पर हम एक्सप्लेनेशन में जाएंगे कि हाँ सुनो ये ऐसा ऐसा है, कंक्लूजन वाला पार्ट। क्या ये बात सबको समझ आ रही है? हम्म। सेल्फ कंट्रोल कैसे रखें गुरुजी? बड़ा सिंपल है, अपने गोल और अपने विजन से अलाइन हो जाओ, कंट्रोल खुद ब खुद आ जाएगा। ठीक है, जैसे मैं इसका लॉजिक देता हूँ आपको। कौन है जी? ऐसा कोई जिला नहीं जो CTC से हिला नहीं। वाह भाई आदित्य शुक्ला। सेल्फ कंट्रोल का मतलब ये होता है ना, आपका जो सेल्फ कंट्रोल है, कार में स्टीयरिंग कंट्रोल में तब रहती है जब तक उसके चारों टायर, स्पेशली I के दो टायर उस स्टीयरिंग से अलाइन हो। अगर वो टायर अपनी दिशा में भाग रहे हैं, अब स्टीयरिंग पे जितना मर्जी सेल्फ कंट्रोल डालो, एक्सीडेंट एकदम तय है भाई साहब। तो सेल्फ कंट्रोल के लिए अलाइनमेंट बड़ा जरूरी है। ठीक है, आ जाओ, क्लियर है सभी को? एक दो तीन स्टेप पे चलेंगे। पहले पे बताएंगे सेक्शन 8 कंपनी होती क्या है, दूसरे पे बताएंगे प्रॉफिट का यूटिलाइजेशन कहाँ होता है, कॉपी में लिख लो नालायक, ये बहुत काम की चीज है। और तीसरे नंबर पे अपने कंक्लूजन को बताएंगे ये जो है ये डिविडेंड डिक्लेयर नहीं कर सकती। ठीक है, वो आंसर मैं दिखाऊंगा बट तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। ये रहा, इसको ध्यान से देख लो। ठीक है, ओके, हाँ जी देखो पहले स्टेप पे चले, बताया सेक्शन कंपनी ये होती है पूरा यहाँ तक, है ना। दूसरे स्टेप पे चले और हमने बताया कि वो जो पर्पज है प्रॉफिट वगैरह का वो क्या होता है ऑब्जेक्ट को प्रमोट करने के लिए, और वो डिविडेंड डिक्लेयर नहीं कर सकती। तीसरे स्टेप पे चले और फिर हमने बताया in the above case the company was registered, और आखिरी में conclusion, the contention of member is incorrect, finish off. Okay, कौन है जी? लाइव चैट खुला है तो कुछ भी। कॉपी पेस्ट ना खेलें, जो समझा रहे हैं वो समझ लें। गलती से आप हमारी ऑफलाइन क्लास में होते, चलो छोड़ो, तुम्हें इसे निकाल के झकझोर देता, लेकिन क्या है ना, हम्म, पढ़ो मुस्कुराते हुए, काम में मोहब्बत होगी और काम मुस्कुराहट के साथ होगा, बहुत शिद्दत से होगा, मजा आएगी। और गलती से अगर तुम काट रहे हो ना जीवन को और काम को, रिजल्ट डिक्लेयर कर लो खुद का, ठीक है। आ जाओ, सभी को क्लियर है क्या ये? जल्दी बोलो फिर मैं आगे बढ़ जाऊं। क्लियर है? इतनी देर तक लाइव चैट खुला और क्या चाहिए, <laughs> है ना? क्लियर है ना? ओके रिपोर्ट है। हम्म, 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 हम्म। ओके जी, आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट पार्ट पर। और ये रहा एक तगड़ा सा क्वेश्चन, कृपया ध्यान से देखें। और यहाँ पे क्या क्या बातें लिख दी गई हैं, है ना। यहाँ पे क्वेश्चन अमेंड होना चाहिए था जो कि नहीं हुआ है। ओके, लाइव चैट ऑन है, लगे हाथ बता दो टॉपिक कौन सा है, बस फिर आगे बात कर लेंगे। लाइव चैट ऑन, फटाफट से बताएं कौन सा टॉपिक है ये। अ, मुस्कान कल सुबह ग्यारह बजे एग्जैक्ट टाइम याद रखें, है ना। ओ पी सी, ओ पी सी, है ना, गुड जॉब। सर ये पीडीएफ प्रोवाइड हो सकता है, अभी भी आयो ना सेशन में, ठीक है। इधर देखो, बात आ रही ओपीसी की, ठीक बात है, कोई दिक्कत नहीं। दिमाग में क्या रखना है सर, 120 डेज अगर वो बंदा इंडिया में है तो वो नॉमिनी भी बन जाए, कोई दिक्कत नहीं है। रुको लाइव चैट मुझे ऑफ करने दो और आप यहाँ पर फोकस रखो। ये वन पर्सन कंपनी का टॉपिक है, है ना। और यहाँ पर क्या बताया गया है कि जो वन पर्सन कंपनी में बंदे इन्वॉल्व हो सकते हैं, ये क्या क्या होना चाहिए, तीन चीजें इन्वॉल्व होनी चाहिए। कौन कौन सी, ध्यान से देखें, कॉपी में लिखें। सबसे पहली बात नेचुरल पर्सन होना चाहिए, दूसरे नंबर पे इंडियन रेसिडेंट होना चाहिए, और तीसरे नंबर पे मोस्ट इंपॉर्टेंटली इंडियन सिटीजन भी होना चाहिए। दोनों में फर्क है, है ना। इधर आओ, इंडियन सिटीजन भी होना चाहिए। अब आप बोलोगे इन दोनों में डिफरेंस क्या है, समझाता हूं।
इंडियन सिटीजन होने का मतलब आप भारत के नागरिक हैं, इंडियन रेसिडेंट होने का मतलब आप प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में आप भारत के नागरिक नहीं हो, आप प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में 120 डेज इंडिया में थे, रहे हो। दोनों में फर्क समझ में आ गया। इंडियन सिटीजन ने भारत की नागरिकता मिल रखी है, इंडियन रेसिडेंट मतलब आप प्रीवियस प्रीवियस ईयर में 120 दिन भारत में आपने स्टे किया हुआ है, ठीक है। और नेचुरल पर्सन मतलब है ना एसोसिएशन ऑफ पर्सन, ना कंपनी, ना ऑर्गेनाइजेशन, ना पार्टनरशिप, कुछ भी नहीं, नेचुरल। रमेश महेश सुरेश दिनेश, ठीक है, जय और सुषमा, सबकी पसंद निर्मा, आ जाओ, बढ़ते हैं आगे। So Naveen incorporate one person company, ठीक है, making his sister okay Navita as a nominee, ठीक बात है। Navita is leaving India permanently, ओ भाई साहब बात ही खत्म हो गई, अरे विदेश में शादी कर ली, अब क्या होगा। परमानेंट वर्ड आ गया ना, हमें क्या चाहिए था, कम से कम 120 दिन, बात यहीं पे फिनिश हो गई। फिर भी पढ़ लेते, मन रखने लीजिए आपका। कंडीशन क्या क्या पूछ रहा है। पहली condition, if Navita is leaving India permanently it is mandatory for her to withdraw her nomination, हाँ बिल्कुल है। दूसरा, if Navita maintain the status of resident of India, अगर वो मेंटेन रखती हैं आफ्टर मैरिज, मतलब परमानेंट अब्रॉड नहीं गई हैं, 120 दिन हर साल में मेंटेन कर देती हैं, then can she continue her nomination in the said one person company. आ जाओ, यहाँ पे 180 डेज सोल्यूशन में लिखा होगा, बट आप ध्यान रखिए 120 डेज है, है ना। मैं आपको एग्जैक्ट आंसर बता रहा हूँ, सिर्फ इस पर इस पर मत चले जाइएगा। तो पहली बात तो हमने लिखा कि ओपीसी में हमें कंपनी के अकॉर्डिंग क्या क्या चाहिए। आगे बढ़ेंगे, जो नॉमिनी होगा ओपीसी का, द टर्म 182 नहीं 120 डेज है in the immediately preceding financial year. Okay, अब आते हैं कंक्लूजन वाले पार्ट पर डायरेक्ट। दो कंडीशन हमसे पूछी गई हैं, ठीक है। पहली कंडीशन कि अगर वो परमानेंटली अब्रॉड चली गई तो क्या उन्हें ऐसा कंडीशन देना पड़ेगा कि हाँ भैया हम नॉमिनी से नाम ले रहे हैं, पढ़ो जरा। It is mandatory for the Navita to withdraw her nomination, अगर वो परमानेंट बाहर रहती है तो। दूसरा पढ़ लो, if she maintain her residential status she can continue to be the nominee of the OPC. क्या मेंटेन करना है, मेंटेन क्या करना है भाई साहब, मेंटेन क्या करना है, कुछ खास नहीं, 120 दिन भारत में रहना है, that's it. Live chat on करते, कब रहना है, प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में। लाइव चैट ऑन करा जा रहा है। बताओ यार, क्या एक क्लैरिटी आ गई कि हाँ सर ये भी हो गया। कैसे क्वेश्चन देखेंगे तो आप बोलेंगे अरे बहुत तगड़ी चीज पूछ ली भाई साहब, क्या CASE STUDY आ गई थी, और CTC वाला बच्चा अब है कुछ आया ही नहीं था। ये तो खुला बोल रहे हैं कि 120 दिन अगर रहा हो तो कर दो, है ना, वो रेसिडेंट है तो उसको नॉमिनेशन में दे दो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर वो मेंटेन रखते हैं तो वो रहे, मेंटेन नहीं रख सकते, परमानेंटली अब्रॉड चले गए हैं तो उन्हें अपना विड्रॉ कंसेंट दे देना चाहिए कि मालिक अब हम नहीं रह पाएंगे, ऐसा करके। तुम्हें समझ आ रहा है कि तुम CASE STUDY को कितना ईजिली टैकल कर पा रहे हो, मतलब तुम्हें ये फील नहीं आ रहा होगा कि इस वक्त आप प्रैक्टिकल प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं। आप लोग अरे अरे तो चिंदी चोरी उड़ा देंगे जी। हम्म ओके सर, वाह, यहाँ तक क्लियर हो गया, सभी क्लियर है? Yes sir, previous financial year में होगा, क्वेश्चन में हर साल नहीं दिया होगा, ठीक पिछला साल दिया होगा ना, वहां देखना पड़ेगा। क्लियर है सबको ये? Okay, now come to last topic of this session. ये रहा जनाब। अब देखो कैसा क्वेश्चन पढ़ते कैसे, जैसे हमें पढ़ना कैसे चाहिए, इधर पढ़ो। ओके, कहाँ से है? डिफाइन द मीनिंग, ध्यान से देखना, मीनिंग ऑफ एसोसिएशन कंपनी। ये हो गया क्वेश्चन का पार्ट वन, जो उस दिन मैं कॉपी दिखा रहा था, जो एरर थी वो नहीं होनी चाहिए, पहले पढ़ो। तो हमें पहले ये बताना पड़ेगा एसोसिएट कंपनी क्या होती है, वही बीस परसेंट इन्फ्लुएंस वाली है ना, सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस याद आ रहा है। आ जाओ आगे बढ़ते हैं। And comment on whether ABC limited and X Y Z limited would be called associate company as per the provision. तो यहाँ बताना पड़े क्या ये एसोसिएट कंपनी जैसा कुछ ऐसा रिलेशन है, दो चीज चलेंगी। ओके रिपोर्ट है सर, क्लियर है? सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस, हाँ जी, चाचा वाली कंपनी, हाँ चाचा वाली कंपनी है ये, बहुत सही मनीषा, यस ये चाचा वाली कंपनी जहाँ पे बीस परसेंट का सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस है। तो इस क्वेश्चन को कैसे लिखेंगे? पॉइंट नंबर वन, हम एक्सप्लेनेशन में डालेंगे associate company. Point number two, क्या ये है, तो आपसे मुझे ये तो नहीं जानना कि क्या होता है, बस ये बता दो क्या ABC limited X Y limited associate company है। पढ़ के देखो, ABC limited has allotted equity share, okay पढ़ लो जल्दी जल्दी, with voting rights to X Y Z limited worth rupees fifteen crore and issue non convertible debenture worth rupees forty crore during the financial year. Okay, after the total paid up equity share capital of the company is hundred crore. बताओ जरा क्या ये एसोसिएट कंपनी है? एसोसिएट कंपनी है क्या? चचा जान की कंपनी है, एसोसिएट कंपनी नहीं है, बता दो चलो जल्दी से, जल्दी बोलो जल्दी, क्या ये एसोसिएट कंपनी है कि नहीं? पंद्रह करोड़, चालीस करोड़, सौ करोड़ की कंपनी है, उसमें पंद्रह करोड़ चालीस करोड़ की बात हो रखी है। अरे दो हज़ार चौदह छोड़ दो मालिक, आया होगा कहीं से, क्या फर्क पड़ता है। अनिल यार सा धन्यवाद आपका, अनिल मोडियानी साहब। कुछ बच्चे लिख रहे हैं यस, कुछ बच्चे लिख रहे हैं नो। ये जो यस वाले हैं कहाँ से हैं ये नालायक? जो हमारे पास राइट्स है पंद्रह परसेंट की तो है, पंद्रह करोड़ ही तो मिल रहा है, ये चालीस करोड़ का डिबेंचर है नालायकों। और डिबेंचर क्या होता है? लोन होता। लोन लेके कौन सा इन्फ्लुएंस डाल दोगे? जैसे तुम बैंक पहुंचे, सुनो लोन दे दो यार चालीस करोड़ का, इन्फ्लुएंस नहीं डाल पाओगे लोन लेके, उल्टा लतिया चालीस करोड़ का चल इधर <laughs> लोन है ना, चालीस करोड़ लोन है वो। इधर आओ, सोल्यूशन का तरीका देखते हैं, कृपया ध्यान से ध्यान लगाएं, फोकस रखें तगड़े तरीके वाला। ओहो एक क्वेश्चन और ले रखा है, आखिरी क्वेश्चन नहीं है, गजब बात हो गई ये तो।
हम्म, पहले एक्सप्लेनेशन में डाला और आखिरी कंक्लूजन चलते हैं। Thus ABC Limited and X are not associate company, said requirement is not complied. Reason वही सारा है, 20% का सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस चाहिए था, बट कंडीशन में क्या आ रहा है, 15 करोड़ रुपए, which is less than required control of 20%, है ना। हम्म, 40 करोड़ फंस गया। अरे मालिक वो लोन है, लोन में तुम मतलब लोन लेके तुम इन्फ्लुएंस करोगे अगले को, वो तुमको कर देगा, है ना। क्लियर है क्या सबको? ये क्लियर है सभी को? अरे जल्दी जल्दी बताओ फिर हम आगे बढ़ जाएं। आज सोचे सेशन को प्राइवेट करते हैं क्या, सारे बच्चे लाइव है नहीं, मजा आ जाएगा। नहीं बच्चा कहता कर दो कर दो, नहीं ऐसे नहीं यार, मजा नहीं आएगा। हाँ ये बताओ क्लियर है सबको ये? जल्दी जल्दी बोलें फिर हम आए अपने आखिरी टॉपिक पर। थोड़ा सा स्पीड बढ़ा लीजिए, ताबड़तोड़ तरीके से क्लियर है। मुबारक हो जी। याद रखें आज आप लोगों का कमेंट सेक्शन में कमेंट चाहिए होगा रिगार्डिंग द सेशन, तभी ऐसे सेशन और प्लान हो पाएंगे। अदर फ्यूचर से स्लॉट के लिए होता नहीं, चिंता मत करें, बट मैं इन मेजर बात कर रहा हूँ, ठीक है। हाँ कर दो प्राइवेट, तुम तो कहीं भी दे, इधर आओ, चलो नालायक हो तुम। हाँ प्राइवेट कर दो, प्राइवेट कर दो सर। अरे बहुत कलाकार हो तुम। और भी है क्या? नहीं है सर। क्वेश्चन पढ़िए, जल्दी से आंसर करिए। क्वेश्चन पढ़ते कैसे हैं? प्रैक्टिकल प्रॉब्लम का आखिरी लाइन देखो। Decide for what purpose the three companies were establish. पहली बात ये बता दूं, where the legal personality of all three companies may be disregard. ओहो, तीन कंपनी की बात करी। हम्म, पढ़ो भाई, तीन company, okay. Hold a block of investment as an agent for them. The dividend and interest income received by the companies was handed back to F. ओहो हो, pretended as loan. ये तो आज ही सिखाया तुम्हें, है ना। निशिका बोले सर फ्यूचर सी टू के लिए बहुत कम टाइम रहेगा। समझो समय कम होता है तो एफर्ट बढ़ाना पड़ता है। या आप चिंता ना करें, हम इसके लिए बैठे हैं, है ना, तगड़े तरीके से काम होगा। मुद्दा है कि आप काम करें। अरे सबको समझ आ गया तो सारे बच्चे लिख रहे हैं कॉर्पोरेट बिल चलेगा, दिनसा केस लॉ चलेगा। नहीं, दिनसा केस लॉ नहीं चलेगा मालिक। ये आप दिनसा मैकेंजी भी चला सकते हैं, सोलोमन वर्सेस सोलोमन भी चला सकते हैं। तगड़ी बात। लाइव चैट में जवाब करनी, आप लोग परफेक्ट तरीके से लिख रहे हैं। अभी जो टास्क बताऊंगा उस पर भी स्टिक रहना, ठीक है। कंक्लूजन पर चलते हैं साहब। ये तगड़े तरीके वाला आंसर, तुमको लग रहा है ये क्या लिख दिया सर, कुछ नहीं, ध्यान से देखो। तो जो दो आंसर आए थे मैं दोनों इन्वॉल्व कर दे रहा हूं। पहला सोलोमन वर्सेस सोलोमन भी हो रखा है, दूसरा in the case of sir Dinshaw Mackenzie Petit and Jujil versus commissioner of income tax, the court held that where a company is incorporated and formed by certain person only for the purpose of evading taxes, the court have discretion To disregard the corporate entity and tax the income in the hand of the appropriate assessee. So Solomon भाई साहब में जब केस आप क्वेश्चन देखोगे, सोलोमन का आंसर फ्रेम करोगे, वहाँ सिर्फ एक बात ध्यान रखना है, क्या कंपनी का इनकॉर्पोरेशन कोई एक पर्सन कर रहा है और क्या वो पर्सन मैक्सिमम शेयर को होल्ड कर रहा है अलॉन्ग विद their family. वहां पे वाइफ की बात, चिल्ड्रंस की बात, चिल्ड्रन में भी डॉटर एक, सन चार, ऐसा पांच छह सात लोग मिलने चाहिए। अगर वो नहीं तो दिनशा मैकेंजी का केस लॉ लगाओ, कंक्लूजन पर बात कर लेते हैं। लिखने का तरीके पर ध्यान दो, लेकिन लिखते कैसे हैं। हाँ ये तो मैंने लिख ही दिया है आपके लिए, कोई बच्चा अब ज्वाइन किया हो तो इधर देखो। In the above case, F had formed three companies purely and simply as a means of avoiding tax, and the companies were nothing more than the facade of F himself. The whole idea was simply to split his income into three parts. ठीक है जी, कंक्लूजन पे चलते हैं। यहाँ देखिए, the legal personality of the three private company may be disregarded because the companies were formed only to avoid tax liability. ये बहुत तगड़ी चीज है, ठीक है। तो बस इतना ही है जी सेशन। अब टास्क बता देता हूँ, दो हैं, बहुत ध्यान से सुनिए। Task number one, regarding the session please comment करेंगे कि जो टॉपिक था, जो CASE STUDY थी और जो क्वेश्चन था वो आपको कैसे लगे, समझ आया, याद हुआ कि नहीं हुआ। और सबसे इंपॉर्टेंटली, क्या आप CASE STUDY के क्वेश्चन को, जैसे आपने क्वेश्चन देखा, ये जब पेपर में आएगा तो आप बोलोगे यार क्या क्वेश्चन आ गया है ना। तो जो ये क्वेश्चंस की हम लोग बात करते हैं ना, जब ये क्वेश्चन ऐसे बड़े बड़े दिखते हैं कि यार इतना तगड़ा क्वेश्चन आ रखा है, इसका आंसर कैसे लिखेंगे। जैसे ये क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, पेपर की साइज कम होती है, ए फोर साइज का पेपर होता है, तो वहाँ ये ना ऐसा हो जाएगा और क्वेश्चन ऐसे आ जाएगा। तो आपको क्वेश्चन जो बड़े बड़े लगते हैं, यार ये वाला क्वेश्चन कैसे करेंगे, तो क्या आप क्वेश्चन देख के फिगर आउट कर पा रहे हैं किस टॉपिक का है, और अगर आप ये कर पा रहे हैं तो वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता दीजिएगा। Point number one, task number one वो अभी कर देंगे आप लोग। सेकेंडली, एक दो तीन चार घंटे का समय ले लीजिए और रात बारह बजे से पहले पहले कोशिश करिए कि मुझे कमेंट्स में वापस आइए बताइए कि हाँ आपने सारे CASE STUDY जो कि मॉड्यूल में भी है वहां से पढ़ लिया है, और पढ़ लिया होगा तो टास्क कंप्लीट आके जरूर से लिख दीजिएगा। समझ पा रहे हो? That's all from my side today. I hope ये CASE STUDY का न्यूली लॉन्च सेशन आप लोगों को बेहद पसंद आया होगा और आपके मार्क्स में और माइंडसेट में एक वैल्यू एडिशन किया होगा। अगर ऐसा होगा तो मुझे कमेंट में जरूर से बताना। Thank you so much for coming this live watching class till the end. मुलाकात होगी बहुत ही जल्द, तब तक के लिए ख्याल रखो, शानदार रहो, पढ़ते जरूर रहो। आज के लिए इतना ही। Good job.